तीसरा सूत्र जिसकी हम बात करेंगे उसका नाम है ऊर्ध्व तिर्यग्भ्याम। ऊर्ध्व तिर्यग्भ्याम को गणित में पेनिशिया या रामबाण कहते हैं, क्योंकि इस सूत्र का अभी जो पिछले अंक में हमने देखा, पिछले उदाहरण में, उसमें हमारे पास जितनी भी संख्याएं थी, एक बार फिर से देखें, वो सारी संख्याएं आधार के आसपास थी। अब कल्पना कीजिए आपको दो सौ पैंतीस को आठ सौ सतासी से, दो सौ पैंतीस को आठ सौ सत्तासी से मल्टीप्लाई करना है, बयालीस को तिरानवे से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पहली संख्या और दूसरी संख्या ये दोनों अलग अलग आधार के आसपास है। ये आधार दो सौ के आसपास है, ये आधार नौ सौ के आसपास है। बयालीस आधार चालीस के पास है और तिरानवे आधार नब्बे या सौ के आसपास है। जब आधार अलग अलग हो तब हम ऊर्ध्व तिर्यग्भ्याम सूत्र का प्रयोग करेंगे। इस सूत्र को हम डॉट एंड स्टिक मेथड के द्वारा सॉल्व करेंगे। Dot and stick method. इसको आसानी से समझने के लिए सबसे पहले आपको ग्यारह के या एक के वर्ग के पैटर्न के ऊपर पे विचार करना होगा। ग्यारह का वर्ग one two one, one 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 का square one two three two one, one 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 का स्क्वायर, यहाँ पर चार बार एक है तो एक से चार तक लिखें और फिर रिवर्स ऑर्डर में वापस चले जाएं। यदि हमें पांच बार एक का वर्ग करना हो तो सबसे पहले हम पाँच तक लिखेंगे, one two three four five, और रिवर्स में फिर five four three two one. इसी पैटर्न के हिसाब से डॉट एंड स्टिक मेथड काम करेगा। यदि हमें किसी भी दो संख्याओं का गुना करना हो तो आसानी के लिए हम इसे ऐसे समझें, पहले एक संख्या को गुना करें, फिर दो संख्या को और फिर एक संख्या।
Dot and stick method completely one one के स्क्वायर के पैटर्न के ऊपर पर आधारित है। वैदिक गणित की जो सबसे खासियत है वो ये है कि अभी कल्पना कीजिए आपको चौबीस को सैंतीस से मल्टीप्लाई करना है। हम जो ट्रेडिशनल तरीके में सिखाते हैं बच्चों को कि पहले सेवन से मल्टीप्लाई करो, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन, फिर क्रॉस करो और फिर हम थ्री से करेंगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और थ्री टू ज़ा सिक्स वन सेवन, फिर इनको हम ऐड करेंगे। वैदिक गणित में आपके पास मल्टीप्लिकेशन हो, एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, सब में आप चाहे तो लेफ्ट से राइट करें या राइट से लेफ्ट, आंसर एक ही आएगा। तो इसमें आपको स्वच्छंदता है कि आप किस तरह से करना चाहेंगे। अभी हम पहले दो अंक के गुना को देखते हैं। बारह को हम तेरह से गुना करते हैं। सबसे शुरुआत में आप इन सारी संख्याओं को डॉट के ऊपर लिखें। धीरे धीरे जैसे आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी आप बिना डॉट्स के भी मल्टीप्लिकेशन कर पाएंगे। मैं यही संख्या बार बार लिख रहा हूँ, one two one two one two, नीचे one three one three one three. पहले एक ग्यारह का वर्ग, अभी आपने देखा कि ग्यारह का वर्ग एक दो एक है। इसका मतलब सबसे पहले एक अंक की संख्याओं को एक संख्या गुना करें, फिर दो में क्रॉस लगाएं और फिर एक में arrow, arrow cross arrow. Calculation आप left to right, right to left कहीं से भी कर सकते हैं। वन वन ज़ा वन, फिर क्रॉस करें, वन टू ज़ा टू, वन थ्री ज़ा three, two plus three five और थ्री टू ज़ा सिक्स, तो आंसर हो गया वन फाइव सिक्स। अब इसे हम बड़ी संख्याओं के लिए प्रयोग करने का प्रयास करते हैं। एक आधार बयालीस, आधार चालीस के आसपास। दूसरी संख्या हमने ली तिरासी, ये आधार अस्सी के पास है। पिछला जो हमने तरीका सीखा निखिलम नवतम चरमम दस्त, उससे इसे करना मुश्किल है। अब हम इसे ऊर्ध्व तिर्यक से करने का प्रयास करेंगे। बयालीस इंटू तिरासी स्टार्ट करें, थ्री टू जा सिक्स, फिर क्रॉस करें, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और एट टू ज़ा सिक्सटीन, ट्वेल्व प्लस सिक्सटीन हो गया ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का लिखें एट, कैरी के लिए रखें दो, फिर एट फोर ज़ा थर्टी टू और कैरी का टू जोड़ के थर्टी फोर, तो forty two into eighty three three four eight six. दूसरा उदाहरण लेते हैं, thirty nine into eighty seven. अब पूरा कैलकुलेशन अभी मैंने राइट टू लेफ्ट किया, अब सारा कैलकुलेशन मैं लेफ्ट टू राइट करने का प्रयास करता हूँ। एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, फिर क्रॉस करिए, एट नाइन जा सेवेंटी टू, थ्री सेवन जा twenty one, two plus one three और सेवन प्लस टू नाइन और सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। हर कॉलम में सिर्फ एक अंक लिखना है, तो यहाँ लिखें आप थ्री और इस सिक्स को पीछे वाले लाइन के साथ, पीछे वाले नंबर्स के साथ ऐड कर दें। सिक्स प्लस थ्री नाइन और twenty four plus nine thirty three, तो आंसर है थ्री थ्री नाइन थ्री।